सो, स्टूडेंट्स चलिए अभी स्टार्ट करते हैं QUADRATIC EQUATION जो है चैप्टर नंबर फोर मैथमेटिक्स का। तो देखते हैं उसका सिलेबस कितना रहा और कितना रिड्यूस हो गया। तो सबसे पहला टॉपिक जो कॉमन होता है सब में इंट्रोडक्शन, वो तो आपको करना ही है, उनकी उसका पूरा डिटेल्स जो रहता है वो आपको रीड कर लेना है। फिर आगे देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर, टॉपिक नंबर 4.2 जो है QUADRATIC EQUATION, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म जो रहता है उसका, वो आपको लर्न करना है और इसके रिलेटेड जो भी बेसिक सवाल है वो आपको प्रिपेयर करने हैं। फिर आता है एग्जाम्पल वन। सो एग्जाम्पल वन आपको पूरा का पूरा देख लेना है कि कैसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हो मैथमेटिकली इस सिचुएशन को। फिर आगे देखते हैं। तो आगे आएगा topic, uh, example number two. So example two भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में। सो मेरे अकॉर्डिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, इजी है बट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। तो आगे है एक्सरसाइज 4.1। तो ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज है वो आपको प्रिपेयर करनी है। जो ऊपर एग्जाम्पल्स थे उसके बेस्ड ही ये एक्सरसाइज है, सो इसलिए दोनों सेम है, तो ये आपको करनी है एक्सरसाइज 4.1। फिर आगे चलते हैं। तो नया टॉपिक है 4.3। ये आपको फैक्टराइजेशन टेक्निक जो आप बचपन से सीखते आ रहे हो, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेक्निक होती है, तो ये टेक्निक आपको अगर स्टिल नहीं आती तो आप लर्न कर लो अच्छे से इसको, ठीक है। सो 4.3, uh, will be very important topic again. फिर इसके रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल है वो आपको प्रिपेयर करने हैं, चाहे एग्जाम्पल 3 हो या फिर आगे 4, example 4, then example 5, then example और है यस 6। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल है वो आपको प्रिपेयर करने हैं बड़े अच्छे से। फिर नेक्स्ट है एक्सरसाइज 4.2। सो एक्सरसाइज 4.2 भी आपको पूरी की पूरी प्रिपेयर कर लेनी है अच्छे से, ठीक है। सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे इस एक्सरसाइज में। क्लियर है ये? बढ़िया। चलिए फिर आगे देखते हैं। आगे का टॉपिक है 4.4 जो है solution of QUADRATIC EQUATION by completing square. तो ये टॉपिक पूरा हटा दिया है, ठीक है, ये टॉपिक आपको नहीं पढ़ना। फिर आगे इसके बेस जो एग्जाम्पल रहेंगे वो भी एलिमिनेट हो जाएँगे क्योंकि टॉपिक ही नहीं है, तो फिर उसके क्वेश्चंस का कोई मतलब नहीं।
सो एग्जाम्पल सेवन, ठीक है, कंप्लीटिंग स्क्वायर का है वो, तो ये आपको नहीं करना, एग्जाम्पल सेवन। फिर आगे है एग्जाम्पल नंबर एट, तो ये भी आपको नहीं करना, वो भी कंप्लीटिंग स्क्वायर का ही है। फिर आता है एग्जाम्पल नंबर नाइन, सो ये भी कंप्लीटिंग स्क्वायर का है, तो ये एग्जाम्पल भी हटा दो, ठीक है। फिर आएगा आगे देखते हैं, चलता हूँ। फिर आएगा ये टॉपिक, ठीक है। इस ये देखो, ये टॉपिक का कोई हेडिंग नहीं दिया, ठीक है, इस टॉपिक का कोई भी हेडिंग नहीं दिया, बट ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। इसको बोलते हैं quadratic फार्मूला। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर पढ़ाई की है तो आप जानते ही होंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, तो इस टॉपिक को लर्न कर लेना है। और इस टॉपिक के बेस के ऊपर जो भी सवाल है, जैसे कि एग्जाम्पल नंबर टेन, ये पूछ सकते हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल आपको तैयार करना है। फिर आगे चल के देखते हैं, सो एग्जाम्पल इलेवन, तो ये आपको नहीं करना है, एग्जाम्पल इलेवन जो प्रॉब्लम सम है। फिर आगे एग्जाम्पल ट्वेल्व, तो ये एग्जाम्पल भी आपको नहीं करना, ट्वेल्व जो एलिमिनेट कर दिया है बोर्ड ने। फिर एग्जाम्पल नंबर थर्टीन, तो एग्जाम्पल थर्टीन आपको सॉल्व करना है, जिसमें quadratic फार्मूला से आपको आंसर्स मिलेंगे। फिर आगे चलते देखते हैं फोर्टीन, एग्जाम्पल फोर्टीन भी आपको करना है सॉल्व। फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल फिफ्टीन, एग्जाम्पल फिफ्टीन ये आपको करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा बोर्ड के टर्म्स में, ठीक है। तो ये भी आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। फिर आगे चलते हैं, देखते हैं एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट थ्री की क्या कहानी है। So exercise fourteen point, sorry four point three, not fourteen point three, sorry. So four point three exercise है, उसमें पहला सवाल है कंप्लीटिंग स्क्वायर का, तो हटा दो वो, फिर ठीक है। फिर दूसरा सवाल आपको करना है। फिर आगे चल के देखते हैं इसमें कितने सवाल है, तीसरा करना है, फोर्थ करना है, फिफ्थ करना है, सिक्स्थ करना है, ठीक है, सेवेंथ भी करना है आपको। फिर आगे देखते हैं एट्थ क्वेश्चन करना है, और ये नाइन टेन इलेवन जो थोड़े बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है वो आप बोर्ड ने हटा दिए। तो till eighth question you need to prepare, ठीक है। पहला क्वेश्चन नहीं करना जो कंप्लीटिंग स्क्वायर का है, फिर टू से लेके एट तक सारे क्वेश्चंस बनाने हैं आपको। फिर नेचर ऑफ रूट्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, तो ये टॉपिक तो करना ही करना है, ठीक है। सो ये है नेचर ऑफ रूट्स, जैसे कि आप देख सकते हो बोर्ड में लिखा है यहाँ पे, ठीक है। This is very important topic again, तो ये प्रिपेयर कर लेना अच्छे से। फिर example sixteen, so nature of roots पढ़ना है तो एग्जाम्पल्स भी करने होंगे उसके रिलेटेड। Then सेवनटीन वो भी करना है, ठीक है। सेवनटीन एग्जाम्पल को इग्नोर मत करना क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल रहेगा, ठीक है।
फिर आगे चल के देखते हैं कहानी को। एग्जाम्पल 18 ये भी आपको प्रिपेयर करना है क्योंकि वो भी नेचर ऑफ रूट्स के ऊपर ही बेस्ड है। बढ़िया, चलिए तो फिर एक्सरसाइज 4.4, हाँ, आगे एक्सरसाइज 4.4, तो ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज आप लोगों को प्रिपेयर कर लेनी है, ठीक है, विदाउट एनी डिस्काउंट। तो यहाँ तक आपको पूरा का पूरा जो एक्सरसाइज है वो प्रिपेयर करना है। तो ये हो गया चैप्टर 4 का डिस्कशन कि कितना पोर्शन आपको तैयार करना है और कितना पोर्शन नहीं करना। तो ऐसे ही बने रहिए। अगर आपको पसंद आ रहा है ये सीरीज़ तो प्लीज़ लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, तो उनको भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाएगा कि पोर्शंस को कैसे प्रिपेयर करना है बोर्ड एग्जाम्स के लिए। और अगर ज़्यादा अच्छा लगे तो you can also subscribe and, uh, uh, you can stay with this channel. So thank you so much.